हमारा स्वाधिन ताद नोलन सत्य और हिंसा के सिद्धान्तों पर आधारित रहा। उन्होंने तथा अन्न सभी राष्ट नायकों ने भारत को आउपनिवेशिक साशन से मुक्त करने का मार्ग तो दिखाया ही, साथ ही राष्ट के पुनर रिर्मान की रूप रेखा भी प्रिस्तुत की। अपने गरतंत्र की विगत 75 वर्सों की यात्रा पर जब हम नजर डालते हैं तो हमें ये गर्ब होता है कि हमने प्रगती पत पर काफी लंबी दूरी तै कर ली है। गांदी जीन हमें ये सिखाया है कि गलत दिखा में तेजी से कदम बढ़ाने से अच्छा है कि सही दिखा में दीरे ही सही लेकिन सधे हुए कदमों से आगे बढ़ा जाए। मुझे इस बात का गहरा दुख है कि दूसरी लहर में बहुतेरे लोगों की प्रान रक्षा नहीं की जा सकी और बहुत से लोगों को भारी कस्ट सहने पड़े। यह अभूत पूर्व संकट का समय था। मैं पूरे देश की ओर से आप सभी पीड़ित परिवारों के दुख में बरावर का भागीदार हूँ। यह बाइरस एक अदरस वा सक्तिशाली सत्रू है जिसका विज्ञान द्वारा सराहनी गती के साथ सामना किया जा रहा है। हमें इस बात का संतोस है कि इस महामारी में हमने जितने लोगों की जाने गवाई हैं उससे अधिक लोगों की प्रान रक्षा कर सके हैं। आल ही में संपन टोक्यो ओलम्पिक में हमारे खिलाडियों ने अपने शांदार प्रदसन से देश का गवरो बढ़ाया है। भारत ने ओलम्पिक खेलों में अपनी भागीदारी के 121 बरसों में सबसे अधिक मेडल जीतने का इतियास रचा है। हमारी बेटियों ने अनेक बाधाओं को पार करते हुए खेल के मैदानों में विश्व इसतर की उत्कृस्टता हासिल की है। है।